हेलो फ्रेंज, गुड मॉर्निंग, तो आज का हमारा टॉपिक है गैस्टूलेशन, यह मसी थार्ड सेमेस्टर सब्जेक्ट इम्मिनोलोजी के फोर्थ उनिट का टॉपिक है, साइनप्सिस से हम लोग स्टार्ट करेंगी, साइनप्सिस में हैं इंटोड़क्शन, रेफिनेश सबसे पहले इंटोड़क्शन देखते हैं, इसे गैस्टूला कहा जाता है, गैस्टूला में सेल की त्री लेयर बनती है, जिन्हें जर्म लेयर कहते हैं, यह एक्टोडर्म और एंडोडर्म और मीजोडर्म कहलाती है, गैस्टूला में एक कैविटी का फॉर्मेशन होता है, जिसे गैस्टूसील कहते हैं और जिसे प्रिमिटिव गड़ भी कहा जाता है, अब सेकेंड ह रोखन देखेंगे डेफिनेशन, GESTRULATION Pregnancy के तिसरे विक्हे दौरान होने वाली विएस्ट घटना GESTRULATION कहलाती है, एंड क 토-Derma exercise Ken little मेzोडर्मव हुरम बनता है, तो देखेंगे GESTRULA क्या होता है, blastula से blastula बनने की process gastulation कहलाती है जिसमें blastula single layer का होता है जो change हो जाता है gastula में जो की multiple layer का होता है या diploblastic animal है तो double layer का होगा और triploblastic animal है तो three layer का होगा different coordinates में इसकी structure different होती है gastrula में three layer की बनी होती है जिसके बीच में एक cavity पाई जाती है phase of cell of germ layers इसमें ectoderm, mesoderm और endoderm तो ectoderm कैसे मिला होता है epidermis, nervous system, retina, pituitary gland और pineal gland mesoderm में कैसे होता है connective tissue, endoskeleton, circulatory and excretory system और endoderm में digestive system, respiratory system, thyroid, parathorite, thymus, etc. और यह इसका diagram है फिर है silent feature of gastrulation gastrulation convert a blastula into gastrula इसके cell से एक place से दूसरे place में move करते है यह morphogenetic moment कहलाती है morphogenetic moment के कारण three germ layer के रूप में arrange हो जाते है एक new cavity का निर्माड होता है cell division की rate reduce हो जाती है तथा oxidation की rate increase होती है protein का synthesis होने लगता है process of gastrulation gastrulation एक important process है क्योंकि इसमें triple layer का formation होता है और यह triple layer, germ layer होती है इन germ layer के आगे चल, आगे यही germ layer जो होता है वो आगे चलके organ बनते हैं यह process two event में complete होती है पहला है differentiation और दूसरा है morphogenic moment तो differentiation देखते हैं blastula में जो blastomere बने है single layer में जो arrange है वो blastomere divide करेंगे cleavage की process चलते रहता है gastrulation तक फिर divide होकर बहुत सारे cells बनाते हैं उनी को differentiation कहते हैं blastomere का cell है वो change हो जाते हैं और अलग-अलग cell में बहुत सारे cell divide करके cleavage करते हैं और cell बना लेते हैं यानि बहुत सारे blastomere बना लेते हैं वो differentiation हो जाएगा फिर है morphogenic moments इसमें थ्री जर्म लेयर होते हैं उनको establish करने के लिए migrate कर रहे हैं एक जगह से दूसरे जगह वो morphogenic moments कहलाता है ठीक है फिर है type of morphogenic moment थ्रोन ओवन इसको एक्टोडर्म और थ्रोन इन एंडो मिजोडर्म और जो एक्टोडर्म है उससे एपी बॉली है और इसमें इंबॉली है इसमें इनवेजिनेशन और इनवालियोशन आता है और इसमें इंग्रेशन और पॉली इंगेविनेशन और डिलेमिनेशन आता है ठीक है? इसा चार्ड बना सकते हैं आप लोग फिर पहला देखेंगे इपी बॉली इपीबॉली ब्लस्टियूला से गेस्टियूला में चेंज होगा तो वहाँ ब्लस्टोमियर बनी हुए है जहां सेल की पूरी सीट मोमेंट करे यह हम उसको टिसू कहते है इसमें सेल की पूरी सीट एक साथ अरेंज होती है और उपर की ओर जाने तो इस तरह का फॉर्मूला को इपीबॉली कहते है और इसमें एक्टोडर्म बनेगा क्योंकि भाहर की ओर मूफ करता है और यह सी अर्जिस ट्यूनी केट से एंड एंपीवियंस में पाए जाते है ठीक है अंट्राइग्राम आप लोग बनाएंगे फिर है इंबॉली में इन्वेजिनेशन कोई सौफ्ट रबर की बॉल हो और उसके अंदर अलो हो या फिर यह प्लास्टूला है उस बॉल को अगर तेंचर से प्रेस करें तो एक लेयर अंदर की ओर चली जाती है इसी को इन्वेजिनेशन कहते हैं इसमें एंडोडर्म का फॉर्मेशन होता है इसका एक्जामपल है सी अर्चिन में एंडोडर्मा बनते हैं फिर है इन वाल्योशन इसमें कोई आउटर लेयर इसको फॉल्ड करते हैं अंदर की ओर तो एक न्यूडर्म का निर्माड होता है जिसे मिजोडर्म का formation हो जाता है इसमें human-like structure नहीं बनती है फिर है ingration ये migration और से migration में one place to another place में जाना था और migrate करना था और in लगा दिये तो अंदर की और migrate करना है ingration में किवाल एक single cell migrate करते हैं उसे ही ingration कहते हैं इसका example है c arches में मिजोडर्मा बनते हैं फिर है delamination ये word lamination से लिया गया है जैसे कि हम document को laminate करते हैं तो एक seat उपर में लगा दी जाती है उसे ही lamination कहते हैं और d है यानि कि हटाना है delamination है तो ingration से मिलता है ingration में single cell से migration हो रही है लेकिन अगर पूरी seat की migration होगी तो उसे delamination कहते हैं इसका example है hypoblast formation in birds and mammals फिर आगे देखते हैं consequence इसका diagram आप लग बना लिजेगा आगे देखते हैं gastrulation की process में embryonic tissue का formation होता है जिन्हें जर्म लेयर्स कहते हैं इसमें embryonic gut and exeuteron की formation होती है यह major body areas की वपस्थिती है फिर है conclusion overall study से हमें पता चलता है कि gastrulation embryonic development के दारान होने वाली एक important process है इसमें blastula एक single layer में होता है जो multiple layer वाले cell में change हो जाते हैं इससे gastrula कहा जाता है और reference है इसमें reproductive physiology by gaiton और by net तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक, share and subscribe and thank you for watching